सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल success Rojgar में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार सरकार के अंतर्गत जिला बाल संरक्षण इकाई में मैट्रिक और इंटर पास के आधार पर सभी जिला में छः प्रकार के भर्ती निकाली गई है, जिसमें आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि कौन कौन से पद है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कोऑर्डिनेटर की पद है, मैनेजर, चौकीदार और भी कई तरह के पोस्ट है, जिसमें आपको कंप्लीट जानकारी बताएंगे। और बिहार के किसी भी डिस्ट्रिक्ट से आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, बिहार के किसी भी डिस्ट्रिक्ट से आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किस प्रकार से अप्लाई करना है सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे। साथ ही साथ आपको वेतन कितना दिया जाएगा, आयु सीमा क्या रहेगी और किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, सारी जानकारी आपको देने वाले हैं। सो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के साथ शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड करते हैं कि कैसे आवेदन करना है। सो, जैसा कि दोस्तों हम आ चुके हैं ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उस पर, और यहाँ पे लिखा गया नेम ऑफ द पोस्ट. तो यहाँ पे मैनेजर या कोऑर्डिनेटर की पोस्ट है, जिसमें एक सीट के लिए वैकेंसी आई हुई है, जिसमें क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया है कि बैचलर इन सोशल वर्क या सोशियोलॉजी या साइकोलॉजी या लॉ और एनी अदर सोशल साइंस, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेजुएट विथ डिप्लोमा और सर्टिफिकेशन इन चाइल्ड प्रोटेक्शन या काउंसलिंग या child development for a recognise university और अ रिपोर्टेड इंस्टीट्यूट में ऑल्सो अप्लाई, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। यानी आपका बैचलर डिग्री इनमें से किसी से आप किए हैं या फिर ग्रेजुएशन किए हैं इसमें से, तो आपके पास इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको एटलीस्ट टू ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। डिजायर जो यहाँ पे देख सकते हैं डिजायरेबल, जो कि यहाँ पे कॉम्पिटेंशन जो यहाँ पे देख सकते हैं good oral and written communication आपके पास होना चाहिए, जो कि यहाँ पे बताया गया है। एज लिमिट के बारे में बताया गया कि 25 से 40 साल के बीच आपका होना चाहिए। और सैलरी की अगर बात करें तो 17,500 तक आपको पर मंथ इसके लिए प्रोवाइड किए जाएंगे। दूसरे पोस्ट की बात करें तो social worker cum early child childhood educator की है, जिसमें एक सीट इसके लिए है। और यहाँ पे ग्रेजुएशन पास पे ये भर्ती निकाला गया, जो कि आपको किस फील्ड से ग्रेजुएट होना है वो यहाँ पे कंपलसरी बताया गया, जिसमें आपको एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया, वो यहाँ पे देख सकते हैं। आपको यहाँ पे सारा कुछ प्रोसेस बताया गया, जिसमें आपको 22 से 45 साल के बीच एज लिमिट होना चाहिए। और इसके लिए जो आपको सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे 14,000 पर मंथ सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। तीसरे पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं नर्स की पोस्ट है, जिसमें यूआर कैटेगरी के लिए एक सीट है। और इसमें यहाँ पे इंटरमीडिएट या डिप्लोमा इन नर्सिंग जो कि आप किए हैं गवर्नमेंट या Indian nursing council recognise nursing institute से, तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। वही मिनिमम एक साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे बात करें अप टू 45 इयर्स आपका एज लिमिट होना चाहिए, मैक्सिमम आपका 45 साल एज लिमिट होना चाहिए। इसके लिए आपको 9000 पर मंथ सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। वही बात करें चौथे सीट की तो डॉक्टर यानी पार्ट टाइम के लिए, जिसमें एक सीट है और इसके लिए क्वालिफिकेशन आपका एमबीबीएस होना चाहिए ऑन रेफरल, जो कि इसके लिए आपको 7500 सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे।
तो यहाँ पे पार्ट टाइम के लिए सैलरी ये चीज़ प्रोवाइड किए जा रहे हैं। चौथा पांचवा सीट के बारे में बात करें तो आया की है जिसमें फीमेल के है और यहाँ पे तीन सीट यूआर कैटेगरी के लिए है, ईबीसी के लिए एक है, बीसी के लिए वन है और एससी के लिए एक सीट निकाला गया है। इसमें यहाँ पे क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया a person with functional literacy, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये चीज़ आपका होना चाहिए, 20 से 45 साल के बीच एज लिमिट है, 6000 आपको सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। वही सिक्स पोस्ट की बात करें तो चौकीदार के जिसमें एक सीट है और यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं सेम इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, इसमें भी आपको सेम चीज़ बताया गया है, 6000 आपको सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। वही बात करें दोस्तों ये भर्ती आई कहाँ से है तो यहाँ पे देख सकते हैं बिहार सरकार समाहरणालय सुपौल, सुपौल डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत यहाँ पे आई हुई है, जिसमें बताया गया है कि निदेशक समाज कल्याण सह उपाध्याय राज्य बाल संरक्षण समिति बिहार पटना के पत्रांक कितना दिनांक नौ दो दो हज़ार अठारह के निर्देश के आलोक में विशिष्ट दत्त ग्रहण संस्थान सुपौल में संविदा आधारित निम्नलिखित पदों पर अस्थायी नियोजन हेतु सुयोग्य अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र आमंत्रित किया जाता है। यानी कि ये संविदा के आधार पर बहाली निकाली गई जो अस्थायी है और यहाँ पे आपको बता दें कि संविदा के आधार पर जो बहाली निकाली जाती है उसकी कुछ कॉन्ट्रैक्ट बनती है और उस कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे इसकी बहाली होती है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं और इसमें देखते हैं कि इसका कॉन्ट्रैक्ट कितने दिनों के लिए बना है। यहाँ पे जो बताया गया कि इच्छुक प्रतिभा आवेदित पद का उल्लेख करते हुए संलग्न विहित प्रपत्र से प्रपत्र में आवेदन दिनांक इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस से पाँच बजे अपराह्न तक निबंधित डाक या हाथों हाथ जिला गोपनीय शाखा कमरा नंबर दो सौ तीन पारगमन प्रथल तल समाहरणालय सुपौल पिन कोड इतना बिहार पर समर्पित कर सकते हैं, जो कि इस एड्रेस पे आपको ये फॉर्म को भेजना होगा इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस के संध्या पाँच बजे तक, जो कि यहाँ पे बताया गया है। वो आप डाक पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं या खुद जाकर जमा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि प्रतिभागी आवेदन प्रपत्र के साथ शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र इत्यादि के स्व छाया प्रति तथा दो स्वतः लिखा लिफाफा, डाक टिकट पच्चीस रुपये संलग्न करना होगा आपको। यानी कि इसमें आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे वो यहाँ पे साफ मेंशन किया गया है। इसके अलावा दोस्तों तीसरा पॉइंट में बताया गया कि प्रतिभा लिफाफा के ऊपर मोटे अक्षरों में विशिष्ट दक्ष दत्तक ग्रहण संस्थान सुपौल में चयन हेतु आवेदन तथा आवेदित पद का उल्लेख करेंगे। उपरोक्त समय सीमा के पश्चात प्राप्त आवेदन पर स्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी इस डेट के बाद अगर आप आवेदन करते हैं तो आपके आवेदन पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। पांचवा पॉइंट, प्रत्येक पद के लिए अलग अलग आवेदन स्वीकार किया जाएगा, यानी आप अगर अलग अलग सीट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो हर बार आपको अलग अलग आवेदन करना होगा। विस्तृत जानकारी हेतु सुपौल जिला के वेबसाइट या समाहरणालय सुपौल में सूचना पट पर देखा जा सकता है। अनुबंध पर नियोजित कर्मी सरकारी सेवक नहीं माने जाएंगे तथा सरकारी सुविधा के अधिकारी नहीं होंगे। सरकार बिना कारण बताए कभी भी अनुबंध समाप्त कर सकती है, यानी कि यहाँ पे डेट नहीं बताया गया, लेकिन आपको बिना कारण बताए आपको यह अनुबंध समाप्त कर सकती है और आपका सर्विस जो है वह चला जाएगा। तो यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आठ नंबर पॉइंट में बताया गया कि आवेदन स्वीकृत या अस्वीकृत करने का अधिकार जिला नियोजन समिति सुपौल के पास सुरक्षित होगा एवं जिला नियोजन समिति सुपौल इस विज्ञापन को बिना कोई कारण बताए निरस्त कर सकती है। जो यहाँ पे आवेदन फॉर्म दिया गया जिसका लिंक आपको हमारे जो है टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दिया जाएगा, इसका पीडीएफ और जो ये आवेदन फॉर्म है ये तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिए, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया गया है, जिसमें आपको आवेदक पद का नाम यहाँ पे डालना है, आवेदक का नाम डालना है जो कि हिंदी में और अंग्रेजी में। यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज का एक फ़ोटो चिपकाना है और फोटो के नीचे आपको सिग्नेचर करना होगा, जो कि यहाँ पे पिता या पति का नाम, माता का नाम, लिंग आप पुरुष है या महिला वो आप यहाँ पे डालेंगे, जन्मतिथि यहाँ पे डालेंगे, कोटि, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और इसके बाद अस्थायी पता, पत्राचार का पता, शैक्षिक योग्यता, वो सारा कुछ यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद जो कि आपका कार्य का अनुभव क्या है, वो कार्य कंप्यूटर क्षेत्र में ज्ञान है तो वो डालेंगे। घोषणा पत्र यहाँ पे डालकर आप सबमिट करेंगे। इसके साथ जो वहाँ पे आपको जो एड्रेस मैंने बताया उस एड्रेस पे आपको सबमिट करना होगा। इस इस आवेदन फॉर्म के साथ आपको यह सारे डॉक्यूमेंट भी आपको लेकर जाने होंगे, जिसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड करा दिया जाएगा, तो आप सभी लोग वहाँ से देख सकते हैं। सो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। अगर किसी भी तरह का कोई भी डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा, आपको प्रॉपर रिप्लाई मिलेगा। या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल में आप जब ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर सबसे ऊपर में कमेंट पिन किया गया जिसमें मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया गया, तो उस पर भी आप इजीली हमसे कांटेक्ट करके आप जानकारी ले सकते हैं। तो मिलता है इस तरह के एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।